नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr. Anand Bhardwaj, आपका जाना पहचाना Vastu consultant. हर बार लाता हूं आपके लिए एक नया टॉपिक। आज का टॉपिक बहुत ख़ास है, आप देख रहे हैं सेप्टिक टैंक के बारे में बताऊंगा। साथियों, ऐसे तो मैंने बहुत सारे वीडियो डाले हैं सेप्टिक टैंक पर, पर कुछ ऐसे सवाल होते हैं जो थोड़ा सा साइड होकर चलते हैं और बाद में पता चलता है कि कौन से सवाल हमसे छूट गए। जी हाँ, आज मैं लूँगा बहुत सारे सवाल, आपको बताने वाला हूँ। आप देखिए कितने सारे सवाल, बहुत लंबी फहरिस्त। ये सारे सवाल जो हैं हमारे सब के सब जो है सेप्टिक टैंक के बारे में हैं। कितने सारे सवाल, आज एक एक सवाल का आपको जवाब दूंगा मैं। अगर जाना चाहते हैं डिटेल से और ये चाहते हैं कि कोई भी सवाल ऐसा ना हो जो सेप्टिक टैंक के बारे में बच जाए, तो इस वीडियो पर चलिए आखिर तक आपको बताता हूं बहुत डिटेल में।
देश विदेश में Dr. Anand Bhardwaj एक पॉपुलर सेलिब्रिटी के रूप में अपनी पहचान बना चुके हैं। डॉक्टर भारद्वाज विश्व के highest qualified vastu consultant. Vastu consultancy के क्षेत्र में विभिन्न संस्थाओं, मंत्रियों, विशिष्ट व्यक्तियों, अधिकारियों और संतों से 200 से भी ज्यादा अवार्ड से सम्मानित और सुशोभित। Dr. Anand Bhardwaj यानी वास्तुशास्त्र के एनसाइक्लोपीडिया।
नमस्कार साथियों, जैसा मैंने आपको बताया था कि आज हम सेप्टिक टैंक के एक नहीं बहुत सारे सवाल लेने वाले हैं। ये तो बता दिया था पहले मैंने कि कहाँ बनाना चाहिए, लेकिन उसके बाद भी बहुत सारे सवाल बच गए। अब आप देखिए सुलगते सवाल सेप्टिक टैंक के कितने सवाल हैं जो कि सुलग रहे हैं। अब देखिए, सबसे पहले सेप्टिक टैंक किस दिशा में बनाया जाए, इसकी गहराई कितनी हो, इसकी लंबाई चौड़ाई कितनी हो, देखना है आप, इसकी लंबाई चौड़ाई कितनी हो। उसके बाद ये किस शेप का हो, गोल हो, चौरस हो, अंडाकार हो या किसी भी तरह से आयताकार हो, ये सब देखिए कितने सारे सवाल आपके मन में आते हैं। सेप्टिक टैंक की लाइन कहाँ से गुजरे साथियों, बहुत ज़्यादा बर्निंग क्वेश्चन है, क्योंकि ब्रह्म स्थान से लेके नहीं जाना है, उत्तर में लेके जाना नहीं जाना है आपको, और पूरब में लेके नहीं जाना है, तो फिर कहाँ से लेके जाना है। इसके बाद अगर सेप्टिक टैंक पूरब या उत्तर या पूरब या दक्ष, पूर्व दक्षिण में, यानी साउथ ईस्ट ईस्ट में, दक्षिण पूरब और पूरब के बीच में अगर बनाएंगे हम, तब कैसा रहता है, तो इसकी लाइन कैसे जानी चाहिए। ये देखिए इसकी जो है लाइन की पोजीशन कहाँ पर होनी चाहिए, आप देख रहे हैं इसकी लाइन के कैसे जानी चाहिए। सवाल हैं बहुत सारे सुलगते सवाल, सब के सब एक से एक बड़े सवाल सेप्टिक टैंक के बारे में आप देख रहे हैं। इसके बाद और भी सवाल आप देख रहे हैं।
जो आपका जो वेंट पाइप होता है, इसकी रेमेडी एक रेमेडी होती है। वेंट पाइप एक बहुत बड़ी रेमेडी है, वो आपको बताऊंगा मैं। और दूसरा, अगर आपका जो है सेप्टिक टैंक अगर किसी वजह से साउथ ईस्ट ईस्ट में बनाया जाता है, आप देखिए ये वाला सवाल तो किचन के सामने आ जाएगा, बहुत बड़ा सवाल। अगर आपने वास्तु से एक दिशा तो आपको बताई थी हमने कि नॉर्थ वेस्ट, उत्तर पश्चिम, पश्चिम उत्तर में बना सकते हैं। सेकंड दिशा हमने आपको बताई थी कि ईस्ट और साउथ ईस्ट के मध्य में एक स्थान ऐसा होता है, वो ना तो साउथ ईस्ट होता है ना वो ईस्ट होता है, दोनों के मध्य में सेप्टिक टैंक के लिए बहुत अच्छी जगह बनती है। लेकिन उसमें सवाल क्या आता है कि सर सामने तो किचन बनाई हमने, किचन के सामने अगर हमारा सेप्टिक टैंक बन जाएगा, अगर हमारा मकान पूर्व मुखी है या दक्षिण मुखी है तो मजबूरी पड़ जाएगी सेप्टिक टैंक को ईस्ट साउथ ईस्ट के बीच में बनाने की। उस केस के अंदर आप जो है नॉर्थ वेस्ट में सेप्टिक टैंक नहीं बना सकते, तब क्या करेंगे? किचन के सामने आपका जो है सेप्टिक टैंक आ जाएगा, तब क्या करेंगे हम? ये सवाल। इसके बाद में दक्षिण मुखी भवन में सीवर घर से बाहर कहाँ से निकालें? मना है ना तो साउथ से निकालना ना वेस्ट से निकालना, लेकिन आपका सेप्टिक टैंक बन गया है ईस्ट साउथ ईस्ट के बीच में और दक्षिण मुखी आपका मकान है, सरकारी जो लाइन जा रही है वो जा रही है साउथ में से होके, तब क्या करेंगे? बहुत सारे उलझे हुए सवाल जिनका जवाब आपको मिलेगा Dr. Anand Bhardwaj जी से। इसके बाद यदि सेप्टिक टैंक अपनी दिशा में ना होकर कहीं और हो तब उसकी रेमेडी क्या होगी? आप ये देखना ये वाला सवाल, ये सवाल रेमेडी क्या होगी अगर वो जो है किसी और दिशा में बना हुआ है। इसके बाद नेक्स्ट सवाल आपका आता है, क्या सेप्टिक टैंक को सीढ़ी के नीचे बना सकते हैं या नहीं बना सकते? ये भी सवाल। सेप्टिक टैंक को उत्तर या पूरब की दीवार से टच कर करवा सकते हैं नहीं करवा सकते हैं? ठीक है, अगर उत्तर या पूरब से टच होता है तब क्या होगा, होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? इसके बाद वास्तु अनुसार तो हर गड्ढा या पानी उत्तर या पूरब में होना चाहिए, तो भारद्वाज जी आप तो कह रहे हैं कि नॉर्थ वेस्ट में बना दो और बना दो ईस्ट साउथ ईस्ट के बीच में, ये क्या बात हुई? ये सवाल, जितने भी सवाल आपके मन में आते हैं, जितने भी सवाल आपके मन में आए तो उससे कैसे आप निपटेंगे। इसके अलावा और भी जो सवाल आपके मन में आते हैं, आपने देखे बहुत सारे सवाल आपके सामने लाइन लगा के, एक सवाल नहीं बहुत सारे सवाल, एक एक सवाल का आपको जवाब दूंगा मैं। आप मेरे साथ चलेंगे इस ट्यूब, इस यूट्यूब वीडियो में। और देखिए, सबसे पहले आपको बताता हूँ कि अब ये क्या करना क्या है आपको। कोई भी भवन आमतौर पर देखिए एक आदर्श नक्शा है, वास्तु के हिसाब से जैसे बनाया जाता है, ऐसे तो नक्शे बहुत होते हैं, हर साइज़ का नक्शा अलग होता है। अब आप देखिए कि जो सेप्टिक टैंक है आपका वो घर में कहाँ बनेगा, उसके लिए आप देखिए सबसे बढ़िया जो जगह बनती है सेप्टिक टैंक के लिए, अब देखिए ये उत्तर है कि पूर्व हो गया, इसका मतलब ये जो कोना है हमारा, इसको हम बोलते हैं वायव कोण। ये वायव कोण बनता है हमारा। वायु कोण के अंदर जो आपने बनाना है अपना सेप्टिक टैंक, तो उसका ध्यान कर लेना कि वो जो आपका बनेगा वो नॉर्थ वेस्ट और वेस्ट में बनेगा, नॉर्थ वेस्ट में और वेस्ट में बनेगा। यानी ये जो दीवार है आपकी नॉर्थ की दीवार है, उत्तर की दीवार को टच नहीं करना। देखिए यहाँ से टच नहीं करना आपने बिल्कुल भी। हाँ वेस्ट में हो सकता है, पर फिर भी कोशिश करें कि जो आपकी बाउंड्री वॉल होती है उस बाउंड्री वॉल के साथ आपको ना टच करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो पहले हमने आपको बताया कि पहला स्थान जो हमारा सेप्टिक टैंक का है वो यहाँ बनेगा, राइट। नॉर्थ से आपने टच नहीं करना, उत्तर दिशा से आपने टच नहीं करना, ये नॉर्थ है। हिंदी में भी लिखा हुआ है, देखिए आप कहते हैं मुझे कि सर हिंदी में ही बताया करें। ये हमारा जो है उत्तर दिशा है, पहला स्थान हमारा ये बनता है। और यहाँ से शुरू होकर के अगर सेप्टिक टैंक आपका और आगे भी बन सकता है तो कोई समस्या नहीं है। और आप देखना है मैंने सीढ़ी के नीचे बना दिया। सीढ़ी के नीचे क्या होता है, बरकत नहीं होती, इसलिए हम अलमारियाँ, स्टडी हैं, पूजा है, ऐसी चीज़ें नहीं रखते हम। लेकिन सेप्टिक टैंक जो है इसके नीचे बन सकता है। ये पहली स्थिति बन जाती है, नंबर वन पोजीशन। ओके, आप अगर आपके पास जो है बहुत बड़ा प्लॉट नहीं है तो इसको सेप्टिक टैंक को यहाँ से शुरू करने के बाद में और आप वेस्ट के मिडल तक ला सकते हैं, पश्चिम के सेंटर तक। इसके बाद जो दूसरी जगह बनती है, देखिए ये हमारा जो है ये साउथ ईस्ट है, दक्षिण पूरब, आग्नेय कोण इसको बोलते हैं हम, और ये हमारा पूरब है। जो सेकंड पोजीशन हमारी बनेगी सेप्टिक टैंक के लिए वो बहुत अच्छी बनती है यहाँ पर। ना तो ये ईस्ट है ना साउथ ईस्ट है, इन दोनों के बीच में आ गया। ये भी जो है हमारा सेप्टिक टैंक बनेगा, बहुत अच्छा सेप्टिक टैंक, ठीक है। अब इसके बाद एक सवाल हमारे पास और था, और वो सवाल था हमारा कि हम जो है अगर यहाँ पे सीवर बनाएंगे, सीवर लाइन बनाएंगे हम, या यहाँ पर बनाएंगे तो हमारे घर के पाइप कहाँ से जाएंगे। साथियों देखिए टॉयलेट जो हमने बनाए ना, ये दोनों ही टॉयलेट हमने, आप देख रहे हैं, ये दोनों ही टॉयलेट हमने जो है वेस्ट में बनाए हुए हैं। अगर वेस्ट में बनाएं तो यहाँ से सीवर लाइन आराम से पहुँच जाएगी वहाँ तक। और अगर ये हमारी सीवर लाइन होगी तो दो तरीके हमारे पास होते हैं कि एक तरीका तो ये होता है, देखो सबसे पहले तो ध्यान कर लेना अपने ब्रह्म स्थान के अंदर जो है आपका भी, भी आपका लाइन सीवर की नहीं जानी चाहिए। जो गंदे पानी की लाइन होती है कभी भी ब्रह्म स्थान में सेंटर में ना जाए। और ब्रह्म स्थान जो है अप्रॉक्सीमेटली ये एरिया होता है, इसको कहते हैं ब्रह्म स्थान।
तब ये यहाँ से लाइन यहाँ चला गया नॉर्थ वेस्ट में। अगर आपका उत्तरमुखी है या पश्चिममुखी मकान आपका है, कोई समस्या नहीं है, बहुत अच्छा बन जाएगा। लेकिन अगर आपका मुख्य द्वार ईस्ट में है, ईस्ट फेसिंग साउथ फेसिंग, तब क्या करना है आपने, यही जो लाइन है आपकी, ये जो सीवर की लाइन आपकी है, इस लाइन को आप सीधा लेकर नहीं जाएंगे, इसकी लाइन जो है आप यहाँ से सीधा कट मारेंगे इस तरह से। आप देख रहे हैं ब्रह्म स्थान से बच गया, किचन से ही बच गया। किचन में खास तरीके से जहाँ हमारा भोजन बनता है उसके नीचे से गंदी लाइन नहीं जानी चाहिए। और सेकंड एक तरीका और होता है, अगर बहुत ज़्यादा गहराई नहीं करते, अगर आपने ईशान कोण में, अगर आपने यहाँ पे अंडरग्राउंड टैंक बना रखा है पानी का, साफ पानी का अगर आपने अंडरग्राउंड टैंक गहरा बना रखा है, तब आप ये भी कर सकते हैं कि इस लाइन को एक बार यहाँ लेके जाएं और यहाँ पर छोटा मैनहोल बना लें। छोटा मैनहोल बनाने के बाद में उसके बाद में मैनहोल ऐसे जाएगा, यहाँ पर जाने के बाद फिर ये मैनहोल इसमें जुड़ जाएगा। आपके पास दो तरीके, पर ये मैनहोल गहरे नहीं होने चाहिए, इनकी ऊंचाई ज़्यादा, इनको बहुत गहरा नहीं बनाना। अंडरग्राउंड टैंक अकेला जो सबसे गहरा है, सबसे बड़ा है, वो इन सब वास्तु दोषों को दूर करता है बहुत हद तक। ठीक है, तो ये आपके पास बनती है दूसरी कंडीशन। अब हमारे पास नेक्स्ट सवाल है कि हमारा जो सेफ्टी टैंक है किस आकार का होना चाहिए, इस पर लेकर कि वो बहुत ज़्यादा मतभेद होते चले जाते हैं। ठीक है, आपको बताते हैं कोई भी साइज़, कोई भी जो सेफ्टी टैंक आपने बनाना है आयताकार बन सकता है, जिसको हम कहते हैं रेक्टेंगुलर, ये आराम से बनता है। ठीक है, रेक्टेंगुलर बहुत अच्छा रहेगा आयताकार। इसके बाद जो है वर्गाकार भी बहुत अच्छा होता है, कोई समस्या नहीं है। किसी भी सेफ्टी टैंक के साइज़ को लेकर के परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। और इन दोनों से अच्छा कौन सा होता है? देखिए, इन दोनों से अच्छा होता है गोल, जो राउंड होता है सेफ्टी टैंक, वो इन दोनों से बेटर होता है। क्यों? आपको कारण बताता हूं मैं, क्योंकि आप भारद्वाज जी से उम्मीद करते हैं कि वो कारण जरूर बताएंगे। ऐसा होता है कि इनके जो कॉर्नर्स होते हैं ना, ये जो कॉर्नर देख रहे हैं आप, इन कॉर्नर्स में कई बार जो है समस्या आ जाती है कि इसमें यहाँ पर जो है, यहाँ पर गंदगी कई बार जम जाती है, इसमें कई बार गंदगी जमने की चांसेस हो जाते हैं और ये इसको जो है धीरे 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 इसको प्रॉब्लम करता रहे। लेकिन ये जो गोलाई है, ये इस गोलाई के अंदर ये पूरा का पूरा बिल्कुल साफ रहेगा, पूरा कहीं पर भी कुछ भी ऐसी गंदी चीज़ें जमने की। दूसरी बात, ऐसे ऐसे सर्कल बने बनाए मिलते हैं आजकल, सीमेंट के बने हुए सेफ्टी टैंक के लिए पूरे छल्ले मिलते हैं, पूरी पूरे उसको ज़मीन में दबाना आसान होता है। सरकार भी इसके लिए बहुत काम कर रही है। तो ये हो गया हमारे आकार के बारे में। अभी साथियों सवाल तो काफ़ी हैं, तो इसके बाद जो है इसी के बारे में, सेफ्टी टैंक के बारे में आप देख रहे हैं। सेफ्टी टैंक इसको बोलते हैं, ये जो बनते हैं, हमने बोला कि जो राउंड होते हैं बहुत अच्छे होते हैं, वैसे तो किसी भी शेप का चलेगा। दिशाएं मैंने बता दी, पाइप कहाँ से जाएगा ये मैंने आपको बता दिया है।
अगले वीडियो में वो सवाल लेंगे जो इस में नहीं आ पाए। अभी सवाल बहुत सारे छुपे हुए हैं, छुटे हैं हमसे, और मैं कोशिश करूंगा कि अगली बार अगर नेक्स्ट जो पार्ट इसका बनेगा पार्ट टू में सेप्टिक टैंक के सभी पॉइंट्स लूँ। धैर्य रखा करो, थोड़ा सा आ, इतना अगर पेशेंस रखेंगे तो आपको धीरे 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 लेके चलूँगा मैं। अगर एक ही वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी बन जाएगी साथ ही ना तो आपको मज़ा आएगा और ना ही मुझे समझाने में इतना मज़ा आएगा। अगले वीडियो में फिर से आपसे मुलाकात करता हूँ बहुत जल्दी। एक दिन छोड़कर मेरे वीडियो आते हैं, एक दिन छोड़कर एक आता है। बहुत जल्दी आपके सामने आने वाला है सेप्टिक टैंक का पार्ट टू, जिसमें इसके जो छूटे हुए सवाल हैं सब मैं लूँगा। तब तक के लिए दिया मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, और अपने परिवार का और अपना बहुत बहुत ध्यान रखना। Thank you very much.